एवरीवन, कैसे हो आप सब? Welcome back my channel. आज मैं आपको एक ऐसा DIY टोनर बताने जा रही हूँ जो ऑयली स्किन वालों के लिए बहुत ही बहुत ही ज्यादा अच्छा है। अगर आप इसको दिन में दो बार यूज करते हो तो आप देखोगे कि आपके फेस से जो पिंपल के निशान हैं या पिंपल्स निकलते हैं या आपकी स्किन थोड़ी देर बाद ऑयली ऑयली सी हो जाती है, थोड़ी सी गर्मियों में नहीं होता है ऑयली ऑयली सी हो जाती है, काली काली सी पड़ने लगती है, वो बिल्कुल भी नहीं पड़ेगी। इन गर्मियों में भी आपकी स्किन काफी अच्छी रहेगी। तो ये आप टोनर घर पर बना सकते हो, बहुत ज्यादा इजी है। इसको आप दिन में दो बार यूज करो। ये टोनर ना आपकी स्किन को, जो आपके पिंपल्स के निशान है उनको भी दूर करेगा, साथ में आपका पिंपल्स जो निकलना है वो भी कंट्रोल करेगा और साथ में आपका ऑयल भी बैलेंस करेगा। अगर आपके पिंपल्स नहीं भी हैं और आपकी स्किन ऑयली है तब भी आपके लिए ये एक बेस्ट टोनर होगा। तो इसको बनाना बहुत इजी है और लगाना, इसको दिन में अगर आप दो बार यूज करते हो तो आपके जो फेस की ऑयलनेस है और जो ऑयल के कारण फेस थोड़ा सा ब्लैक ब्लैक सा लगने लगता है वो दूर हो जाएगा। आपकी स्किन हमेशा खिली खिली सी लगेगी, आपकी स्किन से पिंपल्स के निशान धीरे धीरे जाने लगेंगे। और ये बनाना काफी इजी है, आप घर की चीजों से बना सकते हो। मैं आपको बताती हूँ कि इसको बनाना कैसे।
तो फ्रेंड्स, जो आज मैं आपको DIY toner बता रही हूँ ये गर्मियों के लिए बेस्ट टोनर है और बहुत ही आसानी से आप घर में बना सकते हो। करना क्या है, आपको थोड़ी सी नीम लेनी है, ताज़ी ही लेनी है, और पुदीने की पत्तियाँ लेनी है और तुलसी लेनी है। ये आपको आसानी से मिल जाएगा। पुदीना काफ़ी आ रहा है। नीम जो है एंटीसेप्टिक होता है, जो आपके मोटे मोटे फुले फुले जो पिंपल्स होते हैं उनको बैठा देता है। मिंट आपके कलर को फेयर करता है और स्किन को ठंडक पहुंचाता है। जैसे स्किन में टैनिंग हो गई है या आपके जो पिंपल्स के स्कार्स हैं उनको भी शांत करता है। तुलसी भी यही काम करती है। तो ये तीनों चीज़ें कलर को भी फेयर करती हैं, साथ में आपकी स्किन के से सारे ब्लैक स्पॉट्स को भी दूर करती हैं। एक भगोना लेंगे, उसमें एक कप करीब पानी डालेंगे और उसमें दस से पंद्रह पत्तियाँ नीम की, तुलसी की और पुदीने की इस तरह से डाल देंगे। इन सबको ना अच्छे से पहले धो लेना है कि जो मट्टी वट्टी हो वो निकल जाए। तो ऐसे ही दस पंद्रह पत्तियाँ एक कप पानी में डाल देनी है। अब इस पानी को अच्छे से उबाल लेना है। जब ये पानी थोड़ा सा कम हो जाए, आपको लगे ये अच्छे से उबल गया है, पाँच से सात मिनट तक आपको इसको अच्छे से उबालना है धीमी आंच में। अब इसके बाद जब इसको आप उबल जाए तो अब आप इसको ना ढक के रख दो। ये टोनर आपकी पिंपल्स के निशान को बिल्कुल ख़त्म कर देगा, जो आपके पिंपल्स निकलने वाले हैं उनको भी बैठा देगा और जो ऑलरेडी निकले हुए हैं उनको भी धीरे धीरे क्लीन कर देगा। आप इसको घर पे बना के देखिए, आपको बहुत बहुत ज़्यादा फ़ायदा करेगा। और इसमें कुछ चीज़ें मैंने डाली हैं एसेंशियल ऑयल, तो उनका जो है लिंक मैं आपको दे दूंगी, परचेस लिंक, क्योंकि इस समय आप Purplle से स्किन केयर के प्रोडक्ट मंगा सकते हो। तो अगर आपको मंगाने हैं तो आप मंगा सकते हो, नहीं तो आप इसी तरह से इस टोनर को लगा सकते हो। अब ये ठंडा हो गया, ठंडा होने के बाद मैंने इसको छान लिया। अब इसको यूज़ कैसे करना है वो अब मैं आपको बताती हूँ।
तो आप ये देख सकते हो ये पानी बनके तैयार हो गया है, ये ठंडा हो गया है। अब मैं इसको क्या करूंगी, जो चमत्कारी पानी है ये तैयार हो गया है। कलर देखो कितना अच्छा आया है ना।
अब इसको ना आप एक स्प्रे बॉटल में डाल लो। तो मेरे पास ये पुरानी स्प्रे बॉटल पड़ी थी, आप मार्केट से कहीं से भी ले सकते हो। अगर स्प्रे बॉटल रहती है तो आप आसानी से स्प्रे कर सकते हो फेस पे। अगर स्प्रे बॉटल नहीं है तब भी कोई बात नहीं, आप कोई भी नॉर्मल बॉटल में ले सकते हो, लेकिन स्प्रे बॉटल आप ले लो तो बढ़िया रहेगा। तो मैं इसको इसमें डाल लेती हूँ और ये मैंने देखो बन के तैयार हो गया। अब ये इसमें मैं क्या डालूंगी, अब इसमें मैं डालूंगी अब इसमें मैं डालूंगी गुड वाइब्स का tea tree oil. Tea tree oil काफी अच्छा होता है स्किन के लिए, स्किन के जो पिंपल्स के स्कार्स को कम करता है, स्किन में ब्राइटनेस लाता है। और इसको टी ट्री ऑयल के बेनिफिट तो मिलेंगे ही, साथ में आपको इसमें एवोकाडो के भी बेनिफिट मिलेंगे जो आपकी स्किन को ब्राइटनेस करता है, टाइट करता है, फेयर कलर करता है। अब मैं आपको एक बात बता दूं कि अब Purplle से आप पार्सल मंगा सकते हो, यानी आप कुछ भी सामान मंगा सकते हो, वो भी स्किन केयर का, मेकअप का नहीं। अभी आप मेकअप का सामान नहीं मंगा सकते हो, लेकिन आप स्किन केयर के कुछ भी प्रोडक्ट मंगा सकते हो। तो इस अगर आपको ये स्किन केयर के कुछ भी प्रोडक्ट मंगाते हैं तो इसका मैं लिंक आपको नीचे दे दूंगी, अगर आपको मंगाना है तो आप वहां से मंगा सकते हो। तो ये आज मैं डालूंगी और साथ में मैं एक और ऑयल डाल, रोज रिप और कैरेट सीड ऑयल, ये भी आपकी स्किन को ब्राइट करेगा, स्किन को टाइट करेगा और इसके आपको अच्छे बेनिफिट मिलेंगे। अगर आपके पास ये ऑयल नहीं है तो आप सिंपल इसको ही आप बना सकते हो, लेकिन अगर आपके पास इस तरह से एसेंशियल ऑयल है तब आप इसको इसमें डाल सकते हो। तो मैं इसमें कुछ बूंदे ही डालूंगी, दो से तीन ड्रॉप आपको डालने हैं और बस मैंने ये डाल दिए और टी ट्री ऑयल के। अब मैं इसमें कैरेट सीड के ऑयल के भी तीन ड्रॉप डाल दूंगी, जिससे ये एक अच्छा सा आपका टोनर तैयार हो गया है। अब मैंने इसको इसमें कैप लगा दिया है और थोड़ा सा शेक कर लेंगे, जैसे अच्छे से सब कुछ चीजें इसमें मिल जाए। अगर आपके पास एसेंशियल ऑयल या फेशियल ऑयल इस तरह के नहीं है तब भी कोई बात नहीं, आप इसको ही बना करके आप इस पे कर सकते हो। अब मैं आपको बताती हूँ इसको यूज कैसे करना है, क्योंकि इसमें पड़ा है नीम, तो आप इसको डायरेक्ट किस तरह से फेस पे लगाओ मैं आपको बताती हूँ। तो बस करना है क्या, आप अपने फेस को अच्छे से क्लीन कर लो और इसको आपको दिन में दो बार लगाना है, एक आपको शाम को मतलब रात में सोते समय और एक आपको मॉर्निंग में। अब आपको करना यह क्या है कि आपको अपनी आंखों को बंद कर लेना है। कभी भी आप जब भी कोई टोनर या मिस्ट यूज करते हो ना तो आप अपनी आंखों को बंद कर लिया करो, नहीं तो आंख में ना इसका स्प्रे चला जाएगा तो आंख में परेशानी हो सकती है। तो आप आंखों को बंद कर लो। और इसमें तो नीम पड़ा है, अगर थोड़ा सा भी आंख में चला गया तो आपकी आंखों में थोड़ी सी जलन होगी, तो इसको आप बस आंखें बंद कर ली। अब हम थोड़ी देर अपनी आंखें इसी तरह से बंद रखेंगे।
अब इसके बाद आंखें खोल लेंगे, लेकिन आपका जो फेस आप देख रहे हो गीला हो गया है, इसको इसी तरह से हम सूखने देंगे, ड्राई होने देंगे। इसको हम किसी भी नैपकिन से या टॉवेल से पोछेंगे नहीं, ना ही हम मसाज करेंगे, ये अपने आप ही भी ड्राई हो जाएगा। तभी आपको इसके टोनर के बेनिफिट मिलेंगे। इसको आप इसी तरह से ड्राई होने दो। आप चाहो तो हल्के से इस तरह से टैपिंग भी कर सकते हो, जैसे फेस पे और अच्छे से एब्जॉर्ब हो जाए बस। लेकिन आपको मसाज, ज्यादा मसाज वसाज नहीं करनी, आप इसको नेचुरल वे में ड्राई होने दो। तो इस गर्मियों में आपकी स्किन की केयर करने के लिए ये आपका DIY toner तैयार है। अगर आपकी ऑयली स्किन है तो प्लीज इसको जरूर ट्राई करिएगा। और ये जो और ये आपका जो बच गया है ना, तो ये क्या करो, आप थोड़ा सा मुल्तानी मिट्टी ले लो और उसमें इसको डाल करके मतलब मिक्स करके आप ऐसे पैक लगा सकते हो, फेस पैक। तो आप देखोगे कि आपकी स्किन में काफी अच्छा कसाव भी आ जाएगा और ग्लो भी आ जाएगा। तो आप इसको फेस पैक में भी डाल सकते हो। और ये आप ना 10 से 15 दिन तक तो आराम से बना के रख सकते हो। लेकिन अगर आपको लगे कि आपका नहीं खत्म हो रहा है तो आप इसको मुल्तानी मिट्टी में डाल करके फेस पैक में बना करके यूज कर सकते हो। तो ये मेरा वीडियो आपको थोड़ा सा भी अच्छा लगे तो प्लीज इसको लाइक जरूर करिएगा और आप मुझको इंस्टा पे भी फॉलो कर सकते हो। इंस्टा पे मैं सीमा जेटली के नाम से हूँ। तो मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, love you, take care, अपना ध्यान रखिएगा।